बहुत समय पहले की बात है कि गौतम बुद्ध अपने शिश्यों के साथ एक गाउं के पास से गुजर रहे थे पग्डंडी के किनारे लगावा एक पौधा देखकर उनके एक शिश्य ने पूछा कि क्या इस पौधे पे फूर लगेंगे या नहीं इसका भविश्य क्या है पहरे तो गुद्ध ने कुछ नहीं कहा लेकिन बार बार पोचने पर उन्होंने अपनी आखें बंद की कुस्दे उस पौधे के पास खड़े रहे और फिर बोले हाँ इस पौधे पर फूल खिलेंगे ये जीएगा खिलेगा इतना कहना ही था कि उस सुष्य ने उसी समय वो पौधा जड़ से उखार दिया और परिफेग दिया और बोला अब बताईए क्या इस पौधे पर फूल लगेंगे क्या अब ये जी पाएगा क्या ये खिलेगा बुध कुछ नहीं बोले सिर्फ मुस्करा दिये कहा कुछ भी नहीं और वो दोनों अपने रास्ते पर आगे बढ़ गे शाम को उन्हें जिस गाउं पहुचना था वो वहाँ पहुचके लेकिन वहाँ साथ दिन ठैरना पड़ा क्योंकि साथ दिन मूसलाधार वर्शा होती रही और जब साथ दिन बाद वो वापस लोटे उसी गाउं के पास से गुजरे उसी पकडंडी से जिसके किनारे लगा हुआ वो पौधा उस शिश्य ने उखार फेक दिया था वो देखता है कि उस पौधे पर लह लहा कर फूल खिलेबे हैं अब वो शिश्य आश्चर से भर जाता है पौधे की ओर देखता है और कभी बुद्ध की ओर देखता है हैरानी से भर जाता है कि आखिर इस पौधे पर जिसे मैंने उखार कर फेक दिया था फूल कैसे लगाए तब उसने बुद्ध से कहा कि आपको कैसे पता चला आपने इसका भागी कैसे देख लिया तो बुद्ध ने कहा उस दिन इस पौधे के पास खड़े होकर मैंने अंतर में ध्यान लगाकर इस पौधे की आत्मा को देखा था ये देखा था कि इसकी आत्मा बल्वान है इसकी आत्मा हर परिस्थिती में बुरे से बुरे समय में भी कारे करने के लिए लालाईत है जिंदगी के आरजू से भरी होई है इसलिए मैंने कहा था कि ये पौधा जी जड़ पकड़ ली थी तब शिष्य ने कहा आपने पधे का भाग्य तो देख लिया लेकिन मैं पास खड़ा था आपने ये नहीं देखा कि अगले मिनिट मैं से जड़ से उखार दूँगा बुद्ध मुस्कराई और फिर बोले ये सब बाहरी घटना थी जो हो भी सकती थी औ और नहीं भी हो सकता है लेकिन नेति आत्मा मौजूद है और आत्मा मजबूत है और उसमें परिश्रम की भावना है तो वो भाग्य की अब परिस्थित्योप से आने वाले संकट से भी लड़ना जान जाती है मैंने ये भी देखा था कि पौधे की जो बल्वान आत्मा है उसके आगे आने वाले किसी भी घटना का कोई महत्यों नहीं होगा याद रिखें दोस्तों कि इस दुनिया में बड़ा वही बनता है जो क्यों भाग्य से नहीं चमकता जो संघर से चमकता है संसार का नियम है कि भाग्यवान वही है जो परिश्रम करना जानता है भाग्य भी उसी को पहचानता है अगर आपके बाजवों में परिश्रम करने की शक्ति हो तो कोई भी कार या संभव नहीं है परिश्रमियों के लिए तो रमायण में भी एक तुष्टांथ है कि राम ने सुग्रीव जी से पूचा कि लंका कितनी दूर है तो सुग्रीव ने कहा महराज आलसी लोगों के लिए तो कोसो दूर है लेकिन परिश्रमी व्यक्तियों के लिए मात हाथ की दूरी पर है बात भी यही सही है कि सफलता भाग्य तब ही आता है जब उसके शर्म भी आता है शंक और सीपियों से काम तो सिब वो चलाते हैं जो सागर के किनारे गोंगते हैं जो सागर की गहराईयों में जाने की हिम्मत रखते हैं उन्हें बस मूती ही प्राप्त होता है झाल झाल